हरियाणा के सरकारी स्कूलों में अब बच्चों को योग की शिक्षा भी मिलेगी। योग को स्कूली पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाने वाला हरियाणा शायद देश का पहला राज्य होगा। कहा जाए तो भी गलत ना होगा। आपको बता दें कि हरियाणा के सरकारी स्कूलों में बच्चों के पाठ्यक्रम में योग का विषय सरकार जोड़ने जा रही है। सरकार के इस कदम को सराहनीय भी बताया जा रहा है, क्योंकि बच्चों को योग की शिक्षा मिलने के साथ वह योग के प्रति प्रेरित होंगे तथा योग के साथ बच्चों का जुड़ाव होगा। वह शिक्षा ग्रहण करने के साथ साथ योग से भी जुड़ पाएंगे। यहाँ आपको ये भी बता दें कि हरियाणा सरकार सभी सरकारी स्कूलों में 1 अप्रैल 2021 से शुरू होने वाले शैक्षणिक सत्र में स्कूल पाठ्यक्रम में योग को एक अलग विषय के रूप में शामिल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस निर्णय का उद्देश्य छात्रों को कम उम्र से ही योग करने की आदत को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। योग को स्कूली पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाने वाला हरियाणा शायद देश का पहला राज्य है। ये जानकारी मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में हुई हरियाणा योग परिषद की बैठक में दी गई। बैठक में कई अन्य फैसले भी लिए गए। इस बैठक में योग गुरु बाबा रामदेव, जो राज्य में योग और आयुर्वेद के प्रचार के लिए हरियाणा के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, ने भी हिस्सा लिया। बैठक में बताया गया कि नैतिक शिक्षा के अलावा छात्रों को शैक्षणिक सत्र 2016 से 17 से योग भी पढ़ाया जा रहा है, लेकिन एक कदम और बढ़ाते हुए योग को स्कूली पाठ्यक्रम में अनिवार्य या वैकल्पिक विषय बनाने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए स्कूल शिक्षा विभाग ने एक समिति का गठन किया है। बैठक में यह भी बताया गया कि योग विषय पाठ्यक्रम को इस तरह से डिजाइन किया जाएगा कि इसमें शारीरिक शिक्षा की तर्ज पर थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों विषय सामग्री सम्मिलित होगी, ताकि शिक्षा के अलावा छात्रों को योग का प्रशिक्षण भी दिया जा सके। मनोहर लाल ने कहा कि राज्य सरकार का उद्देश्य योग को जमीनी स्तर पर ले जाना और लोगों को योग को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। इसके लिए योग और व्यायामशालाओं के अलावा ग्रामीण स्तर पर पर्याप्त बुनियादी ढांचा उपलब्ध कराया जा रहा है। उन्होंने विकास एवं पंचायत विभाग को राज्य में 1000 अतिरिक्त योगशालाओं की स्थापना के लिए एक सप्ताह के भीतर एक प्रस्ताव तैयार करने के भी निर्देश दिए। उन्होंने आयुष विभाग को राज्य सरकार की योजना के तहत योगशालाओं में वेलनेस केंद्रों की स्थापना के लिए प्राथमिकता आधार पर कार्य करने और इन केंद्रों में की जाने वाली गतिविधियों को जल्द से जल्द अंतिम रूप देने के निर्देश दिए।
उन्होंने कहा कि योग और प्राकृतिक चिकित्सा पर ध्यान दिया जाना चाहिए ताकि दवाइयों पर लोगों की निर्भरता कम हो सके। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि लोगों को योग को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाने के लिए प्रोत्साहित हेतु हरियाणा योग परिषद के तत्वावधान में हर महीने के पहले रविवार को योग प्रशिक्षण दिवस का आयोजन किया जाएगा। इसके तहत जिला, ब्लॉक और तहसील स्तर पर योग प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिसमें प्रशिक्षित शारीरिक प्रशिक्षण प्रशिक्षक और शारीरिक शिक्षा में डिग्री धारक लोगों को योग प्रशिक्षण प्रदान करेंगे। बैठक में निर्णय लिया गया कि श्री कृष्ण आयुष विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ध्यान योग केंद्र स्थापित किया जाएगा, जो धार्मिक नगरी को एक अलग पहचान देगा और आने वाले समय में इसे विश्व धरोहर मानचित्र पर और आगे ले जाएगा। बैठक में बताया गया कि 1000 आयुष योग सहायकों और 22 आयुष योग प्रशिक्षकों की भर्ती के लिए प्रक्रिया जारी है और जल्द ही पूरी हो जाएगी। राज्य में योग को लोकप्रिय बनाने के लिए अनुबंध आधार पर 1000 आयुष योग सहायकों की भर्ती करने का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा राज्य भर में विभिन्न योगशालाओं के लिए 22 आयुष योग कोचों की भर्ती की जानी है। बैठक में यह भी बताया गया कि हरियाणा योग आयोग के लिए प्रस्तावित अधिनियम पर काम चल रहा है और इसे राज्य मंत्रिमंडल से मंजूरी मिलने के बाद हरियाणा विधानसभा के अगले सत्र में लाया जाएगा। स्वास्थ्य एवं गृह मंत्री अनिल विज ने कहा कि राज्य में और अधिक योग और व्यायामशालाएं स्थापित की जानी चाहिए ताकि अधिक से अधिक लोग इन केंद्रों पर योग का अभ्यास करें और स्वस्थ रहें। बैठक में मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव डी एस ढेसी, स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव राजीव अरोड़ा, शहरी स्थानीय निकाय विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव एस एन रॉय आदि मौजूद रहे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.